हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, उसी के साथ साथ बेल आइकन को हिट करके यहाँ पे ऑल भी जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। उसी के साथ साथ एक और दूसरा चैनल है FREE Stock Market Classes करके, इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेना एंड यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना, तो सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइमली मिल जाएंगे। इस चैनल की बात करें तो इसका लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं दो दिग्गज कंपनीज के बारे में, राइट। सो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले जैसे मैंने आप लोगों को कल बताया था कि au Small Finance Bank, ये जो कंपनी banking इंडस्ट्री में फास्टेस्ट ग्रोइंग bank भी आप चाहो तो इसको बोल सकते हैं। ऑब्वियसली जितना फास्ट ग्रो होगा उतना ज़्यादा रिस्क रहेगा। तो कल इस कंपनी के एक्चुअल में नंबर्स आने वाले थे, बट यहाँ पे मीटिंग यहाँ पे कंटिन्यू रही, तो आज ही के दिन 20 तारीख को कंपनी के नंबर आ चुके हैं। कंपनी के नंबर कब आए तो बाजार क्लोज हो जाने के बाद सवा चार के आसपास। सो डेफिनेटली कल इस कंपनी के नंबर बाजार को कैसे लगे इसका रिएक्शन देखना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा, क्योंकि कंपनी के नंबर बहुत ज़्यादा मिक्सअप है। मिक्सअप है मतलब आप सभी लोगों को पता है बैंक्स के नंबर पढ़ते वक्त एनपीपी पढ़ना पड़ता है, प्रॉफिट देखकर काम नहीं चलता है। आपका प्रोविजनिंग कितना चल रहा है, प्रोविजनिंग घटना अच्छी बात रहती है, और एनपीए भी क्या आपका घट रहा है, तो ये सारी चीज़ों को देखकर कलेक्टिवली डिसीजन यहाँ पे मतलब लिया जाता है। तो चलिए अभी au Small Finance Bank के नंबर्स कैसे रहे वो अभी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। सो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं au Small Finance Bank के नंबर मैंने ओपन किए हैं। सबसे पहले जून, मार्च, जून सीक्वेंस बिल्कुल ठीक है। डायरेक्टली टोटल इनकम पे जंप कर लेते, कितना है 197। लास्ट टाइम कितना था अप्रॉक्सीमेटली सेम ही, ज़्यादा कोई फर्क ही नहीं, 197। उसके आगे की फिगर देखने तो ये देखिए कितना है 197 के आगे 934, यहाँ पे 840। तो बिल्कुल फ्लैट क्वार्टरली इनकम में ग्रोथ देखने को, ग्रोथ मतलब माइनर सी ग्रोथ है आप बोल सकते हो। एंड ईयरली बात करें 156 था, तो ईयरली कंपनी अच्छा कर रही है, जो कि आप देख सकते हैं। क्वार्टरली तो कोई शक की गुंजाइश नहीं, बिल्कुल फ्लैट परफॉर्मेंस इनकम के हिसाब से देखने को मिल रहा है। अभी आगे पिक्चर बाकी आप सब लोगों को पता है। खर्चे की बात करेंगे, अभी खर्चा भी सेम रहेगा तो ठीक है, अगर ज़्यादा हो गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। एंड खर्चा है इस वक्त का 158, लास्ट टाइम कितना था, ओहो 149, मतलब खर्चा इस वक्त का बड़ा है। एंड इनकम फ्लैट था, मतलब यहाँ पे प्रॉफिट नीचे जाते हुए देखने को आराम से मिल जाएगा। लास्ट टाइम कितना था, एक साल पहले 108। सो ईयरली कंपनी अच्छा कर रही है। क्वार्टरली अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे कंपनी थोड़ा सा स्ट्रगल करे ऐसा बोल सकते हैं। तो अभी क्या देखा, खर्चे देखे तो इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, प्रॉफिट या फिर लॉस, तो कंपनी फिलहाल प्रॉफिटेबल है। तो चलिए देख लेते हैं कंपनी के प्रॉफिट कैसे। वैसे तो मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ, बिफोर प्रोविजनिंग वाले प्रॉफिट है 39,000 के रेंज में देखने को मिल रहे हैं। लास्ट टाइम था 48,000 के रेंज में एंड उसके पहले था सेम 48,000 के रेंज में। मतलब हम कह सकते हैं इस वक्त के जो खर्चे हैं इसके कारण au Small Finance Bank के क्वार्टरली एंड ईयरली प्रॉफिट के ऊपर साफ साफ इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। एंड ये वो प्रॉफिट है जिसमें कोई एडजस्टमेंट इन्वॉल्व नहीं है। सो डेफिनेटली एनपीपी में से पी साफ साफ डिसअपॉइंटमेंट यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। क्वार्टरली हम लोग समझ सकते हैं, एक बार हर वक्त हम अच्छा क्वार्टर नंबर नहीं दिखा सकते, बट ईयरली बात करें वहाँ पे भी हम लोग को प्रेशर देखने को यहाँ पे साफ साफ मिल रहा है।
अगर कोई दूसरी कंपनी होती मामला यहीं पे खत्म हो जाता है, बट आपको पता है जैसे मैंने शुरुआत में ही प्रवचन दिया, एनपीपी में से प्रॉफिट तो हो गया जो कि इतना कुछ खास नहीं, अभी देखना है प्रोविजन। सो प्रोविजन की अगर हम लोग बात करें जो कि नेक्स्ट स्टेप में ही लिखा रहता है, पॉइंट नंबर 8 आप देख सकते हो। सो केवल 3800 का प्रोविजन है जो कि लास्ट टाइम 9300 था और उसके पहले तो 20000। सो दोस्तों हम लोग कह सकते हैं प्रोविजन का जो डेटा है बहुत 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 सुंदर है। मतलब यहाँ पे मैक्सिमम जो पैसा है कंपनी का वापस आते हुए देखने को मिल रहा है। एंड पहले जिस तरीके से बिजनेस कंपनी करती थी, मतलब जिनको लोन देते थे वो वापस नहीं आए तो आप लोगों को एक सर्टन टाइम के बाद परसेंटेज के हिसाब से प्रोविजनिंग करना पड़ता है। सो वो हम लोग को कम देखने को मिल रहा है, ये बहुत अच्छी बात है। मतलब सिर्फ हमारा 3800 ही इतना ही पैसा फंसा हुआ है जो कि पहले नौ नौ हज़ार बीस बीस हज़ार के रेंज में हुआ करता था। ये एक बहुत ही ग्रेट बात है। अभी तो ये क्लैश हो गया, प्रॉफिट डाउन है बट प्रोविजनिंग बहुत हद तक कंट्रोल रहते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। पर अभी भी कहानी खत्म नहीं हुई क्योंकि आप सभी लोगों को पता है हम लोग को एनपीए भी देखने हैं। सो अभी अगर आप लोगों को यहाँ पे, अ, ईपीएस देखना है तो ज़्यादा कुछ टाइम वेस्ट नहीं करना चाहूँगा। 4.2 आप देख सकते हैं, 5.3 एंड उसके पहले 3.25। तो हम लोग वही चीज़ यहाँ पे कह सकते हैं, ईपीएस उसी प्रोपोर्शनेट में देखने को यहाँ पे मिल जाता है बहुत सारे एडजस्टमेंट के बाद। अभी आ जाते हैं दोस्तों एनपीए के ऊपर। अभी देखा गया तो मैच बिल्कुल कांटे की टक्कर चल रही है, प्रॉफिट बहुत ही खराब था, प्रोविजनिंग का डेटा बहुत अच्छा है, कम होना। चलो देख लेते हैं यहाँ पे एनपीए कैसे रहे। ऐसे bank के लिए एनपीए मेंटेन रखना थोड़ा मुश्किल रहता है, रिस्की bank है। कितना है 96,900, लास्ट टाइम कितना था 92,000 और एक टाइम पहले 149। सो हम लोग जरूर कह सकते हैं दोस्तों यहाँ पे क्वार्टरली थोड़ा सा बड़ा है बट ईयरली बात करें मैसिव गिरावट एनपीए में भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। सो जैसे मैंने वीडियो की शुरुआत में ही कहा था बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नंबर देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। मतलब देखा गया तो एनपीपी में भी यहाँ पे देखा गया तो प्रॉफिट ठीक है, अब प्रॉफिट ठीक नहीं है, प्रोविजन ठीक है। एंड एनपीए की बात करें ईयरली अच्छा है बट क्वार्टरली माइनर सा जंप थोड़ा बहुत देखने को मिल रहा है। सो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा कि कल यहाँ पे प्लस माइनस का जो खेल रहेगा उसमें कौन यहाँ पे जीतता है। वैसे तो देखा गया तो ये bank फंडामेंटली तो स्ट्रांग है, हाँ रिस्की तो ज़रूर है देखा गया तो, पर यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि रिस्क में भी फंडामेंटली अगर हम लोग बात करें तो इसका नाम थोड़ा बहुत आगे आते हुए देखने को मिल जाता है। एंड हाल ही में ही हम लोग को बोनस स्प्लिट जैसे कॉर्पोरेट एक्शन भी यहाँ पे मिला है। उसका कोई, अ, अर्थ नहीं है कि ये बोनस स्प्लिट मिला मतलब अच्छी bank है करके, बट ये एक पैरामीटर हम लोग को देखने को मिला है। सो कल इंटरेस्टिंग रहेगा इस bank के नंबर्स के प्रति रिएक्शन क्या रहेगा वो देखने के माध्यम से। चलो आ जाते हैं दोस्तों सेकंड स्टॉक के ऊपर, विप्रो। रिटेल इन्वेस्टर का फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग में से एक पसंदीदा स्टॉक, क्यों? क्योंकि बहुत बार बोनस दिया है तो इसलिए बहुत सारे लोग इन्वेस्ट करते हैं और रोज पूछते रहते हैं सर बोनस कब देगा। ये किसी के हाथ में नहीं है सर जी, यहाँ पे मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ बोनस बायबैक स्प्लिट डिविडेंड ये साइड डिशेस है। 400 के लेवल पे ऊपर देखने को मिल रहा है एंड नंबर्स बाजार क्लोज हो जाने के बाद देखने को मिले हैं। सो साफ साफ अगर आपको इंडिकेटर देखना है कि विप्रो के नंबर कैसे अच्छे लगे या नहीं लगे तो आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा अमेरिकन बाजार में जो विप्रो है, जिसका जो एडीआर आप चाहो तो बोल सकते हो, जो कि पाँच डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहा है। कल अच्छा भागा था बट आज के नंबर देखने के बाद मार्केट को एक नंबर कैसे लगे वो आप लोगों को यहाँ पे इस सवाल का जवाब यहाँ पे ही यहाँ पे मिल जाएगा। सो चलिए अभी विप्रो के नंबर देख लेते हैं।
सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं विप्रो के कंसोलिडेटेड नंबर्स देखेंगे यहाँ पे। सो सबसे पहले सीक्वेंस देख लेते हैं, जून मार्च जून सीक्वेंस तो ठीक है। टोटल इनकम की बात करें तो 220, लास्ट टाइम था 213, उसके पहले 190। चलो इनकम तो अच्छा है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप नंबर्स पढ़ रहे हो आईटी सेक्टर के सभी के नंबर, इनकम तो अच्छा ही आ रहा है। पूरा कहानी कहाँ पे खराब हो रही है, यस एक्सपेंसेस पे। ये जितना रिपीट करूंगा उतना ही आप लोगों के दिमाग में ये चीज़ें छप जाएगी। सो टोटल एक्सपेंसेस कितना है 186, ये थोड़ा लिखना पड़ेगा, राइट। लास्ट टाइम 176 दोस्तों बहुत बड़ा एक्सपेंस जंप है, एंड लास्ट टाइम उसके पहले एक साल पहले 151, सो बहुत ही ज़्यादा जंप है। एंड जंप का मेन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सोर्स कहाँ से है, तो हम लोगों को ये तो देखने को मिलेगा एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस। सेम चीज़ जो टीसीएस में देखने को मिला था, जो बाकी कंपनीज में देखने को मिला था, एम्प्लॉयज़ के खर्चे, उनके, उनको रिटर्न करने के लिए बहुत ज़्यादा खर्चा यहाँ पे किया गया है। ये साफ साफ हम लोग को देखने को मिल रहा है। इसके चलते सभी के सभी आईटी कंपनीज के जो मार्जिन है, प्रॉफिट है, बहुत कुछ हद तक हम लोग को नीचे आते हुए देखने को मिले। इसका अर्थ ये बिल्कुल भी नहीं कि कल से विप्रो तबाह हो गया, जीरो हो गया, पेनी स्टॉक हो गया। थोड़ा सा स्मार्ट इन्वेस्टर की तरह आप लोगों ने भी सोचना चाहिए, राइट। बड़े बड़े प्लेयर्स भी कभी कभी जीरो पे आउट होते रहते हैं, और ये सिर्फ डायलॉग नहीं है, ये एक्चुअल में ऐसी ही चीज़ें यहाँ पे चलती है। रोज़ सिर्फ अगर भागते रहेगा स्टॉक तो हर कोई वहाँ पे इन्वेस्ट करेगा, तो ऐसा तो कभी यहाँ पे नहीं होता है, ठीक है, फाइन। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, प्रॉफिट या फिर लॉस। अब ये तो बेतुकी बात है, लॉस बोलने का प्रॉफिट ही रहेगा, तो कितना है प्रॉफिट, वो भी टैक्स देने से पहले, तो 33,500, जो कि लास्ट टाइम था 37 और उसके पहले था 38। ओहो, पर्सनली अगर मैं अपनी बात करूँ, मैं थोड़ा डिसअपॉइंटेड ज़रूर हूँ। मुझे नहीं पता बाकी लोग क्या यहाँ पे सोच रहे हैं, बट जैसे मैंने कहा कि हर किसी का अपना अपना एनालिसिस यहाँ पे होता है, राइट। सभी लोग एक ही रास्ते पे चले कोई ज़रूरी नहीं। आप भी अपनी राय ज़रूर कमेंट सेक्शन में रख सकते हो कि आपको ये नंबर कैसे लगे। सो विप्रो के नंबर की अगर मैं बात करूँ, मैं थोड़े और थोड़ा थोड़ा और बेटर यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहा था पर्सनली। अभी मार्केट को अच्छे लगे कि नहीं लगे ये तो कल मैं मार्केट के ऊपर ही छोड़ दूंगा, और कल भी क्यों, आज ही तो हम लोग को, अ, शाम को देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। बट येस, यहाँ पे हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है। टैक्स देने के बाद जो फाइनल फिगर आता है वो भी देख सकते हैं, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार एंड बत्तीस हज़ार, राउंडेड फिगर बोला हूँ तो आप देख सकते हैं क्वार्टरली ईयरली डाउनफॉल ही देखने को मिल रहा है। एंड ईपीएस का भी अगर थोड़ा दर्शन कर लोगे तो सेम ही चीज़ है, 5.94 से ईपीएस साढ़े चार के करीब, फाइव साढ़े पाँच का ईपीएस अप्रॉक्सीमेटली साढ़े पाँच के क-, अ, साढ़े चार के करीब। सो देखा गया तो डेफिनेटली शॉकिंग नंबर से विप्रो एक बहुत बड़ी कंपनी है, बट येस इसमें अगर देखा गया तो पैसा यहाँ पे डूबता नहीं। बट येस ये कंपनी किन के लिए अच्छी है, जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, वो आराम आराम से रिटर्न्स यहाँ पे कमाना चाहते हैं, राइट, उनके लिए बिल्कुल सही लगता है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इन्वेस्ट तो कर लेते हैं बट इस कंपनी का रूल नहीं जानते। रूल मतलब क्या है, बहुत स्लो चलती है। आप थोड़ा सा इसका चार्ट पैटर्न भी देखोगे तो आपको इस बात का अनुमान ईजिली यहाँ पे आ जाएगा। कंपनी खराब नहीं है, वो अपने हिसाब से बिल्कुल सही है। आप कछुए को बोलेंगे भाग चीते की तरह तो वो तो होने वाला नहीं है। और कुछ कंपनियाँ ऐसी रहती है, इसलिए मैं कहता हूँ कि थोड़ा इन्वेस्टमेंट के बारे में अगर आप ज़्यादा नॉलेज लेने की कोशिश करोगे तो आपका ट्रेडिंग का नॉलेज भी बहुत बढ़ेगा। बहुत सारे लोग ऐसे रहते हैं, आप लोगों ने सुना होगा ना कि बीटा, बीटा मतलब क्या, beta is equal to risk.
तो लो बीटा वाले स्टॉक में ट्रेडिंग करते हैं। ऐसे कोई रूल तो नहीं है, बट लो बीटा वाला मतलब क्या, उसमें ज़्यादा वॉलेटिलिटी नहीं रहेगा। स्टैंडर्ड डिविएशन की बात करें, आपको ज़्यादा वॉलेटिलिटी चाहिए ना, ट्रेडर लोगों की मैं बात कर रहा हूँ। सो ये चीज़ें हम लोग को यूजुअली पता होनी चाहिए, या फिर कोई इवेंट रहेगा तो एक डिफरेंट स्टोरी। तो इस तरीके की चीज़ें दोस्तों, अगर इन चीज़ों को अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा जानोगे, सिर्फ आपको एक ही काम करना है, डेली बेसिस के ऊपर आपके सिर्फ सुनना है आपको। अगर आप तीन चार साल सिर्फ मार्केट के बारे में सुनते रहोगे, आपका नॉलेज मैं आपको बताता हूँ कहाँ से कहाँ चला जाएगा। आप चाहो तो कमेंट सेक्शन में भी बहुत सारे लोगों को यहाँ पे पूछ सकते हो। सो विप्रो की बात हो गई, au small finance bank की भी यहाँ पे बात हो गई, right. AU small finance bank के तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड नंबर है, फिर भी अच्छी bank है, आप चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं। विप्रो भी अच्छा ही स्टॉक है, बट येस कंपैरेटिवली स्लो चलता है। बीच में एक बहुत अच्छा चला, ये देखिए थर्टी परसेंट डाउन है। पाँच साल की बात करें तो ये देखिए, इसके पहले भी बिल्कुल नहीं चल रहा था, बाद में रॉकेट की तरह भागा। तो जो तेज़ी देखकर आते हैं ना दोस्तों, वो हर कोई फंसता ही है, राइट। कंपनी खराब नहीं, ये नेचर आपको इसका पता होना चाहिए। सो आशा करता हूँ जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें थी सारी मैंने कवर कर ली। वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया ये मुझे प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे वीडियोस आप लोगों को प्रोवाइड कर दी जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।